दिस नियूज इस ब्रॉट टू बाई यमुना शरद महोटसफ पॉंटा साहिब रविवार रात को स्विरमौर पुलिस ने सूचना के अधार पर नहराधार से हरिपुर धार की तरफ आ रही गाड़ी से भारी मात्रा में हेरोईन वचुटा बरामत किया जानकारी के अनुसार संदी बहल को पुलिस ने गाड़ी में आते हुए रोका और उसकी तराशी ली इस दोरान पुलिस को एक क्यारी बैग मिला जिसे खोलने पर 5.30 ग्राम हेरोईन बरामत हुई उधर डियस्पी संगडाह शक्ति सिंग वा एस्पी सिर्मौर उमपती जमवाल ने बताया कि पिंजौर पंचकुला निवासी संदी बहल उर्फ रिंकु के खिलाफ मामला दर्जकर उसे गिरफतार कर दिया गया है मामले की झान बीन जारी है दिव्या हिमाचल टीवी के लिए नहरा धार से संजीव ठाकुर की रिपोर्ट राज्य स्तरिया यमुना शरद महोटसव 18-19 अक्तूबर को पॉंटा साहिब में शुरू होगा सोमवार को उपयुक्त रामकुमार गौतम करेंगे शुभारम तो मंगलवार समापन पर पहुंचेंगे उर्जा मंत्री सुकराम चौधरी साथ ही उपाध्यक्ष खाद्य एवं अपूर्ती निगम बलदेव तूमत वपुलिस अधीक्षक उमापती जमवाल भी बतौर अतितिक कारिक्रम की शुभा बढ़ाएंगे अधियक्षवा स्डियम विवेक महाजन पॉंटा साहिब ने बताया कि इसके अलावा कबड़ी स्टार अजे ठाकुर रितूनेगी और प्रियांका जैसी हस्तियां भी इस महौतसफ में शिरकत करेंगी इस दोरान खेल कूद प्रतियोगिताओं के साथ साथ प्रो कबड़ी लीग का भी आयोजन होगा